हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग बेसिक HTML देखेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, basic programming play a vital role in today's era. तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग बेसिक HTML से स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम लोग देखेंगे कि what is HTML, syntax of HTML, जो भी टर्म्स यूज होते हैं उस सिंटैक्स में उसकी definition, explanation, what is an HTML element and what is HTML attribute. तो एक एक करके स्टार्ट करते हैं। What is HTML? HTML stand for hypertext markup language. HTML एक मार्कअप लैंग्वेज है। मार्कअप लैंग्वेज का मतलब होता है जो टैग से बनी होती है। Language, markup language is a set of tags. Tag क्या डिस्क्राइब करता है? टैग आपका एक डॉक्यूमेंट कंटेंट डिस्क्राइब करता है और उस डॉक्यूमेंट कंटेंट में आपका प्लेन टेक्स्ट भी हो सकता है जो कि with in the tags given होता है, या विद इन द टैग्स जो आप लिखते हैं या यूज करते हैं प्लेन टेक्स्ट, उसको आप डॉक्यूमेंट बोल सकते हैं। HTML डॉक्यूमेंट को वेब पेज भी बोलते हैं। Syntax of HTML, basically HTML के सिंटैक्स में पांच की पॉइंट्स होते हैं, बेसिक पॉइंट्स होते हैं, जिसमें कि डॉक टाइप होता है, doc type HTML, HTML head, title, body, सभी स्टार्टिंग और एंडिंग टैग होते हैं। इनको क्लियरली देखते हैं एक एक करके। सबसे पहला आता है document, doc type. Doc type HTML आपका डॉक्यूमेंट ये बताता है कि HTML 5 टाइप का डॉक्यूमेंट है। कहने का मतलब ये है कि HTML 5 टाइप का जो भी डॉक्यूमेंट होगा उसमें आपको doc, doc type HTML लिखना ज़रूरी है। HTML टैग है जो आपका, ये रूट एलिमेंट आप HTML पेज होता है। मतलब जो भी आप प्रोग्रामिंग लिखेंगे या जो भी आप प्रोग्रामिंग करेंगे वो HTML के स्टार्टिंग और एंडिंग टैग के बीच में ही करेंगे। हेड इसके बाद आता है। हेड होता है वो meta information about HTML page देता है कि कौन सी मेटा इंफॉर्मेशन है जो हेड में रहनी है। उसके बाद टाइटल आता है। Title element specify a title for HTML page. ये वो टाइटल है जो आपके वेब पेज में दिखाई देता है। Body, body element define the document body and its container for all visible contents such as heading, paragraphs, image, hyperlinks. Body में वो पार्ट्स आता है जो भी आपको वेब पेज में डिस्प्ले कराना है। वो आपका पैराग्राफ हो सकता है, इमेज हो सकता है, हेडिंग हो सकती है, हाइपरलिंक्स हो सकता है, टेबल्स हो सकते हैं, लिस्ट, जो भी आप उस पर डिस्प्ले कराना चाहो अपने वेब पेज पे वो बॉडी के अंदर विद इन द बॉडी आएगा। उसके बाद होता है, इसी में आता है एच वन और एच फाइव। एच से आप डिनोट करते हैं हेडिंग, एच वन आपकी लार्ज हेडिंग डिनोट करता है, एच सिक्स आपकी स्मॉलेस्ट हेडिंग डिलीट कर, डिनोट करता है। पी एलिमेंट है वो पैराग्राफ डिफाइन करता है। इसी के साथ एक।